नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। अगले विधि की तरफ बढ़ते हैं और ये विधि है डाल्टन विधि, जिसे स्वाध्याय विधि भी कहते हैं। कौन सी विधि? डाल्टन विधि, जिसे स्वाध्याय विधि भी कहते हैं। आप जानते हैं इसके बारे में। हेलन पार्क हर्स्ट ने दिया ये ये विधि दी किसने? हेलन पार्क हर्स्ट ने। ठीक है, अब मैसाचुसेट्स डाल्टन नगर में जो है, मैसाचुसेट्स जो है डाल्टन नगर में डाल्टन पब्लिक स्कूल के नाम पर इस विधि का नामकरण हुआ। मैसाचुसेट्स में एक डाल्टन नगर है, वहाँ पे ये स्कूल है, उसी के नाम पर इसका नाम क्या रखा गया? डाल्टन विधि रखा गया। हेलन पार्क हर्स्ट का मानना था कि बालक को, को शिक्षण के दौरान स्वाध्याय का मौका दिया जाना चाहिए। अब हेलन पार्क जो है हर्स्ट ये मानते थे कि बालक को जो है स्वाध्याय के का मौका दिया जाना चाहिए शिक्षण के दौरान। आपको ऐसा नहीं है कि आप बस आप खुद आए और पढ़ाते जाएं, पढ़ाते जाएं, पढ़ाते जाएं, बच्चे ने कितना पढ़ा, कितनी प्रैक्टिस की, उनको मौका दिया ही नहीं जा रहा। तो स्वाध्याय के लिए, क्योंकि स्वाध्याय से बड़ा कोई विकल्प नहीं होता। आप कितनी भी पढ़ लें, कहीं से आपको शिक्षक कितना भी पढ़ा दे, जब तक आप खुद नहीं पढ़ेंगे तब तक आप अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएंगे। तो ये कहते हैं कि बालक को जो है शिक्षण के दौरान स्वाध्याय का मौका दिया जाना चाहिए। बालक खेलता है तो बोलने दिया जाए, यानी कि सॉरी, बालक इसमें ये कहते हैं कि अगर बालक खेलता है तो उसे खेलने दिया जाए, ठीक है, पढ़ता है तो उसे पढ़ने दिया जाए, लेकिन उसे करके सीखने दे। कहते हैं कि अगर बालक खेलना चाहता है तो उसे खेलने दे, पढ़ना चाहता है तो उसे पढ़ने दे, लेकिन उसको करके सीखने दे, यानी कि लर्निंग बाय डूइंग। ठीक है, ये विधि आठ वर्ष से अधिक बच्चों हेतु व्यवहारिक, आठ वर्ष से बड़ों के लिए। ये और जो किंडर गार्डन थी किसके लिए? तीन से चार साल के बच्चों उनके लिए थी। अब चलिए, ये विधि डाल्टन विधि हमने देख ली, अगली विधि देखेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, प्यार दें अपना, वीडियो को सब्सक्राइब कर लें चैनल को, साथ में वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।